Hello friends, आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जार हों कि कैसे आप अपने Vivo Z1 X Android में आप जो मैसे Send Sound Settings को आपना Disable कैसे कर सकते हैं यानि की Off कैसे कर सकते हैं और ये Message Send Sound Settings जो है Disable होने के बादी इस सेटिंग कैसे काम करेगी आज की इस वीडियो में आपको detail में जानकारी देने वालों तो चलिए आप वीडियो का हमें start कर ले थे सबसे परहे तो आपको अपने while phone में setting page open करना है setting page को open कर लीजे अपने while phone में setting page में आपको नीचे यह आना है और यहापर आपको यह option मिलेगा sound and vibration इस option को select करना है अब इसके अगले page में आपको नीचे आना है यहापर आपको यह option मिल जागा message send sound का message send sound इस option के ठीक सामने आपको यह button दे रखा है इस button को आपको tap करना है तो यह button आपको black color में off हो जाएगा यानि कि setting आपकी इस तरीके से disable हो जाती है अब इस setting जो है disable होने के बाद इस setting कैसे काम करेंगी यह मैं आपको समझा देता हूँ देखिए आपके mobile phone में यह text message का app होता है text message के app को open करेंगे तो यहाँ पर दोस्तो इस app के जरीए अगर आप किसी को भी message send करेंगे न तो जैसे ही आपका message send होगा तो उस वक्त आपके mobile phone से कोई भी sound की आवाज नहीं आएगी ठीक है तो यह जो message send sound setting है यह disable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके mobile phone में अब मैं आपको इस setting को जो ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ और यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको type करना है message send sound ठीक है इस तरीके से तो आपको जो है ना नीचे की side यह option show हो जाएगा मैं आपको दिखा देता हूँ message send sound का यह आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है तो इससे select करना है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जाएगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंदने का आपके mobile phone में